Hello friends, welcome to mathematics world, doctor Sonendra Gupta online maths class. Dear friends, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि मैं आपको जून 2023 का पेपर का सोल्यूशन सॉल्व करा रहा हूं, जिसमें अभी तक हम क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व कर चुके हैं। आज हम बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर यानी कि क्वेश्चन नंबर थ्री की। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए, जिससे कि आपको फर्दर नोटिफिकेशन मिलता रहे। साथ में इस बात का ध्यान रखिएगा कि आप लेक्चर को बिल्कुल भी स्किप ना करें। आइए स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। तो क्वेश्चन नंबर थ्री है एक्चुअली क्या, उसके बारे में बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें लिखा है solve the differential equation x one minus x y double dash plus two one minus two x y dash minus two y equal to zero using Frobenius method. आपको ये क्वेश्चन जो है Frobenius method से सॉल्व करना है। एक बात आपको मैं बताना चाहूंगा, Frobenius method जो होता है बहुत कम एग्जाम में पूछा जाता है, लेकिन कभी कभी एग्जाम में पूछा जाता है तो ये आपका फुल लेंथ मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है। यानी कि क्वेश्चन का कहने का मतलब ये हुआ, ये क्वेश्चन यहाँ पर आपका 14 मार्क्स का पूछा गया है। यानी कि अगर आप 14 मार्क्स का क्वेश्चन आप सॉल्व कर लेते हो, आप सोचिए कि आपको कितने मार्क्स मिल सकते हैं। ठीक है, तो आइए देखते हैं कि Frobenius method क्या होता है। लेकिन Frobenius method को सॉल्व करने से पहले आपको इस बात का ध्यान रखना है कि इस लेक्चर, इस टॉपिक को हम किस प्रकार से प्रोसीड करते हैं, उसका एक Working Rule होता है। और इसका Working Rule मैंने इसका जो दिया हुआ है, एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक लिंक दे रखी है, उसको आप पहले देख लीजिएगा, जिससे कि आपको अच्छी समझ तरह से समझ में आ जाएगा कि इस क्वेश्चन को हम किस प्रकार से सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन क्या है हमारा कि आपका जो x one minus x दिया है, इसको हमने x के अंदर मल्टीप्लाई किया तो आपको मिल गया x minus x square, और y double dash को लिख दिया हमने d two y by d x square, और टू को हमने वन माइनस टू एक्स के साथ मल्टीप्लाई कर दिया तो आपको मिल गया two minus four x d y by d x minus two y equal to zero. अब हमारे पास क्या होता है कि ये जो हमारे पास इक्वेशन लिखी हुई है, इस इक्वेशन में जो d two y by d x square का जो कोएफिशिएंट होता है, इसको हम यहाँ पर बोलते हैं पी नॉट. क्या बोलते हैं? P naught. तो पी नॉट ऑफ एक्स की वैल्यू आपको दी है एक्स माइनस एक्स स्क्वायर, और जैसे इस पी नॉट के अंदर अगर मैं एक्स की वैल्यू को अगर मैं जीरो रख देता हूं तो आपके पास क्या मिलेगा कि पी नॉट ऑफ जीरो जो मिलेगा वो जीरो के इक्वल मिलेगा। अगर पी नॉट ऑफ जीरो अगर आपको जीरो के इक्वल मिलता है, इसका मतलब ये है कि आपका यहाँ पर जो point x equal to zero जो है वो आपका कहलाएगा यहाँ पर रेगुलर सिंगुलर पॉइंट। और जैसे ही हमारे पास x इक्वल टू जीरो अगर रेगुलर सिंगुलर पॉइंट बन जाता है तो उस कंडीशन में इस पॉइंट के बेसिस पर हम Frobenius method अप्लाई करते हैं। लेकिन अगर यही हमारे पास अगर पी नॉट ऑफ जीरो की वैल्यू, अगर हमारे पास पी नॉट ऑफ जीरो की वैल्यू अगर नॉट इक्वल टू जीरो मिलती है तो ऐसी कंडीशन में वहां पर हम power series method को अप्लाई करते हैं। तो power series method क्या होता है उसके बारे में तो अभी हम बात नहीं कर रहे हैं। तो अभी हम बात कर रहे हैं कि Frobenius method किस प्रकार से सॉल्व किया जाता है। अगर हमारे पास हम ये क्लियर कर लेते हैं कि हमारे पास x इक्वल टू जीरो अगर हमारे पास रेगुलर सिंगुलर पॉइंट है तो ऐसी कंडीशन में हमारा कंप्लीट सॉल्यूशन अज्यूम किया जाएगा y equal to x to the power m a zero plus a one x plus a two x plus a three x cube. अब हमारा काम ये होता है कि यहाँ पर हम इस a one ए टू और ए थ्री की वैल्यू को हम इवेल्युएट करते हैं। लेकिन एक बात का फिर ध्यान रखना है कि यहाँ पर हमारे पास ए नॉट की जो वैल्यू होती है वो हमेशा नॉट इक्वल टू जीरो कहलाती है, ठीक है। तो यहाँ पर इक्वेशन नंबर टू को आप अपने पास नोट करके लिख लीजिए क्योंकि हमें इसकी आगे चल के जरूरत पड़ेगी। अब इस इस पूरी टर्म को अगर हम चाहें तो समेशन के फॉर्म में लिख सकते हैं k इक्वल टू जीरो से infinity a k x to the power k, और इस x to the power m को अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मुझे मिल जाएगा समेशन k इक्वल टू जीरो से infinity a k x to the power m plus k. अब हम क्या करेंगे, इस y को दो बार डिफ्रेंशिएट करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि हमें d two y by d x square और d y by d x की वैल्यू को हमें चाहिए। तो हमने d y by d x करा तो यहाँ पर केवल x की पावर m प्लस के है, तो x to the power m plus k का डिफरेंशियल क्या होगा, वो होगा a k m plus k x to the power m plus k minus one. इसी प्रकार इसी को अगर हम दूसरी बार डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमारे पास मिल जाएगा समेशन k इक्वल टू जीरो से infinity a k m plus k m plus k minus one x to the power m plus k minus two. अब हमारा काम ये है कि अब हम यहाँ पर y d d y by d x और d two y by d x square की वैल्यू को हम इक्वेशन नंबर वन में रखेंगे। तो अब हमारे पास इक्वेशन ये है, तो हमने यहाँ पर वैल्यू रखी तो हमारे पास मिलेगा x minus x square in summation, इसको थोड़ा सा और बड़ा कर देता हूँ जैसे कि आपको समझने में और आसानी होगी। तो यहाँ पर हमारे पास क्या मिलेगा x minus x zero summation k equal to zero से infinity a k m plus k m plus k minus one x to the power m plus k minus two. इस d y by d x की जगह रखेंगे तो क्या मिलेगा two minus four x a k m plus k x to the power m plus k minus one, और इस y की जगह रखेंगे तो हमें मिलेगा a k x to the power m plus k. अब हमारा काम यह है कि इस x का इस पूरी टर्म के अंदर मल्टीप्लाई करें, तो इस x के x का मल्टीप्लाई करेंगे तो m plus k minus two जो है वो आपका कन्वर्ट हो जाएगा x m plus k minus one में, क्योंकि x की पावर वन है। तो हमें टर्म क्या मिलेगी समेशन k इक्वल टू जीरो से infinity a k m plus k m plus k minus one x to the power m plus k minus two. इसी प्रकार अगर मैं अब इस एक्स स्क्वायर का मल्टीप्लाई करूंगा तो x की पावर क्या हो जाएगी मेरे पास m प्लस के हो जाएगी। तो मेरे पास टर्म क्या मिलेगी minus summation k equal to zero से इन्फिनिटी, और आपके पास टर्म मिल जाएगी a k m plus k m plus k minus one x to the power m plus k. अब नेक्स्ट हम टू का मल्टीप्लाई इसके साथ करेंगे तो टू का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना मिलेगा plus two summation k equal to zero से infinity a k m plus k x to the power m plus k minus one, और अगर हम इस फोर एक्स का मल्टीप्लाई करेंगे तो बाई साइन क्या मिलेगा minus four summation k equal to zero से infinity a k x to the power m plus k x to the power m plus k. अब हमारे पास माइनस टू ये टर्म मेरे पास एज इट इज है, तो इस टर्म को मैंने एज it देखिए। अब देखिए अब यहाँ पर हमारे पास क्या है, कौन कौन सी पावर हमारे पास सेम है। अब कौन कौन सी पावर हमारे पास सेम, देखो m plus k minus one यहाँ पर दिख रहा है और m plus k minus one मुझे यहाँ पर दिख रहा है। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों से m प्लस के को हम कॉमन निकालेंगे। तो m प्लस के को अगर हम कॉमन निकालेंगे, साथ में ए के को भी कॉमन निकालेंगे, तो मेरे पास क्या मिल जाएगा, मेरे पास क्या मिल जाएगा यहाँ पर कि भाई ए के एम प्लस के मेरे पास बाहर हो गया, अंदर मिलेगा m plus k minus one और यहाँ पर मिलेगा भाई मुझे ओनली प्लस वन, क्योंकि एम प्लस के तो कॉमन निकल गया तो m plus k minus one हो गया। साथ में हमारे पास एक टर्म और हमारे पास दिखाई दे रही है कि यहाँ पर हमारे पास प्लस टू और दिखाई दे रहा है। कौन सा हमारे पास दिखाई दे रहा है? हमारे पास प्लस टू ये वाला टर्म दिखाई दे रहा है, तो हमने यहाँ पर प्लस टू लिख लिया तो प्लस टू हो गया। तो अब हमारे पास इन दोनों टर्म को अगर हम सिंप्लीफाई करेंगे तो कितना मिल जाएगा भाई, एम प्लस के यानी कि m plus k plus one मिल जाएगा, तो m m plus k m plus k plus one हो जाएगा। इसी प्रकार आप देखेंगे यहाँ पर x की पावर m plus के, यहाँ पर x की पावर m plus के, यहाँ पर x की पावर m plus के, तो इन तीनों टर्म को भी हम यहाँ पर सिंप्लीफाई करेंगे। अब देखिए इस टर्म में और इस टर्म में तो m plus के आ रहा है हमारे पास कॉमन, लेकिन इसमें हमारे पास ए के के साथ m plus के नहीं है, तो हम क्या करेंगे m plus k in bracket curly bracket m plus k minus one plus four को भी हमने माइनस साइन को बाहर निकाल रखा है और इसका प्लस टू। अब इस दोनों टर्म को अगर हम सिंप्लीफाई करेंगे तो भाई कितना मिलेगा, this is m plus k plus three मिल जाएगा, है ना। और तो हमारे पास नेक्स्ट टर्म कितनी मिलेगी, कुछ इस प्रकार से मिलेगी, कुछ ऐसे मिलेगा हमें m plus k m plus k minus m plus k plus one a k x to the power m plus k minus one और एम प्लस के और m plus k plus three और प्लस टू। अब देखिए इस एम प्लस के को अगर इस एम प्लस के के साथ करूंगा तो कितना मिलेगा, एम प्लस के स्क्वायर मिलेगा, और इस एम प्लस के को अगर मैं थ्री के साथ मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना मिलेगा, थ्री एम प्लस के और टू अलग होगा। अब हमें इसके बनाने हैं फैक्टर, क्या बनाने हैं इसके फैक्टर। फैक्टर कैसे बनाएंगे, थोड़ी देर के लिए मान लो कि हमारा एम प्लस के जो है वो एक्स है, तो मेरे पास इक्वेशन क्या बन जाएगा, this is x square plus three x plus two, और x square plus three x plus two के जब मैं फैक्टर बनाऊंगा तो मेरे पास आएंगे एम प्लस के और साथ में मेरे सॉरी एक्स प्लस वन और एक्स प्लस टू। अब चूंकि मेरे पास एक्स को मैंने एम प्लस के माना हुआ है तो ऐसी कंडीशन में क्या मिलेगा मुझे, m plus k plus two और m plus k plus one. जो भी हम Frobenius method सॉल्व करते हैं उसमें एक बात का ध्यान रखना है, हमारे पास यहाँ पर दो पावर मिलती है, एक पावर मिलती है हमारे पास सबसे छोटी और एक पावर मिलती है सबसे बड़ी। तो यहाँ पर m plus k minus one हमें जो दिखाई दे रहा है, इसमें जो m plus k minus one दिखाई दे रहा है ये मेरे पास लोएस्ट पावर को शो करता है और m plus के जो है वो ग्रेटेस्ट पावर को शो करता है। Obviously m plus k minus one जो होगा वो m plus के से लेस है, तो यहाँ पर हमें दो पावर में ही हमारे पास अरेंजमेंट होना चाहिए, उससे ज्यादा पावर में अरेंजमेंट नहीं होना चाहिए। अब हमें यहाँ पे निकालना है m की वैल्यू, तो उस m की वैल्यू को निकालने का तरीका हमारे पास ये होता है कि जो भी लोएस्ट पावर होती है, तो लोएस्ट पावर क्या है मेरे पास m plus k minus one, तो इस m plus k minus one के कोफिशिएंट में हमें k की वैल्यू को रखना है जीरो, और जैसे ही मैं k की वैल्यू को जीरो रखूंगा तो ऐसी कंडीशन में ये वैल्यू मेरे पास बन जाएगी m minus one.
ठीक है, सेकेंड टर्म में मुझे कुछ भी नहीं करना है, सेकेंड टर्म में मुझे कुछ भी नहीं करना है, केवल लोएस्ट टर्म के अंदर ही मुझे k की जगह जीरो रखना है। तो जैसे ही मैं k की जगह जीरो रखूंगा तो यहाँ पे कितना मिलेगा, m, m plus zero, जो कि m plus zero दिखाई दे रहा है। यहाँ पे कितना दिखाई दे रहा है, m plus zero plus one और साथ में ए जीरो। इतना बात समझ में आ गया आपको, गुड। अब हमारे पास क्या आ गया, इस m plus zero को हम लिख देंगे m और m plus one को लिख देंगे हमारे पास m plus one. जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया था कि मेरे पास ए जीरो की वैल्यू जो होती है हमेशा नॉट इक्वल टू जीरो होती है, तो हमने बोल दिया भाई ए जीरो जो है नॉट इक्वल टू जीरो, तो मेरे पास m मिलेगा m m plus one equal to zero, यानी कि मुझे m की वैल्यू मिलेगी जीरो और माइनस वन। तो ये मेरे पास वो वैल्यू है जिन पर हमें अपना सोल्यूशन निकालना है, जिस पर हमें अपना सोल्यूशन निकालना है। अब अभी हमने पावर कौन सी इक्वेट करी थी, x to the power m minus one, तो इस x to the power m minus one से बड़ी पावर कौन सी होगी, ऑब्वियसली उससे एक बड़ी होगी, तो यानी कि सक्सेसिव पावर क्या होगी, x to the power m। अब हम क्या करेंगे, इस पूरी टर्म के अंदर हम क्या करेंगे, x to the power k minus one को हम यहाँ sorry m x to the power m को यहाँ पर हम इक्वेट करेंगे। जैसे अगर x to the power m को अगर मैं इक्वेट करना चाहता हूं तो यहाँ पर मुझे रखना पड़ेगा भाई k की जगह वन, है ना, और यहाँ पर k की जगह कितना रखना पड़ेगा, जीरो। तो अब अगर मुझे x to the power m चाहिए तो यहाँ पर हम रखेंगे k की जगह वन और यहाँ पर हम रखेंगे k की जगह जीरो, तो हमें क्या मिलेगा, m plus one, m plus one plus one a one minus, अब यहाँ पे क्या रखना k की जगह zero, m plus zero plus two और m plus zero plus one. ये पूरा Working Rule के थ्रू सॉल्व कर रहे हैं। इसमें जो पूरा Working Rule है उसको आप पहले एक बार देख लीजिएगा तो आपको बहुत बेहतर तरीके से समझ में आएगा। तो ए जीरो इक्वल टू कितना हो गया, जीरो। अब हम क्या करते हैं, इस पूरी टर्म को हम ले आते हैं अपने राइट हैंड साइड पर, तो हमें क्या मिलेगा, m plus two m plus one और लेफ्ट हैंड साइड पे भी m plus one m plus two मिलेगा। तो ये दोनों हमारे पास कैंसिलेशन फॉर्म में आ रहे हैं। तो इसका मतलब ये निकला कि मेरे पास ए वन की जो ए वन इक्वल टू जो है मुझे ए जीरो के इक्वल मिल गया, यानी कि मुझे एक कोफिशिएंट मिल गया है ए वन। अब मुझे A two A three A four को फाइंड आउट करना है। अब देखो कि इन सब में ग्रेटेस्ट पावर कौन है, तो इस सब में ग्रेटेस्ट पावर को आप देखें, थोड़ा इसको मैं हटा देता हूँ, इसको अगर हम ध्यान से देखें तो इसमें ग्रेटेस्ट पावर हमारे पास क्या दिखाई दे रही है, इसमें ग्रेटेस्ट पावर मेरे पास दिखाई दे रही है भाई, यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है कि हमारी ग्रेटेस्ट पावर जो है m plus के है। अब m plus के अगर मेरे पास है तो, लेकिन यहाँ पर तो m plus के नहीं है। अब यहाँ पर m plus के बनाना है तो m plus के बनाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर k की जगह हम k plus one को रख देंगे। क्या करेंगे, k की जगह k plus one को रख देंगे, जबकि इस वाले टर्म में मुझे ऐसा नहीं करना है। तो अगर मैं यहाँ पर k की जगह k plus one रखूंगा तो मेरे पास इक्वेशन क्या होगी भाई, m plus k plus one, और यहाँ पर k की जगह k plus one रखा तो कितना हो गया, k plus one plus one, और इस ए के की जगह रखा तो कितना हो गया मेरे पास <clears throat> ए के प्लस वन। ठीक है, और अगर मैं यहाँ पर इधर इस पूरी टर्म को लूंगा तो ये वाली टर्म मुझे पूरी मिलेगी, यानी कितनी मिलेगी, m plus k plus two और m प्लस के प्लस, यानी कि ये टर्म मेरे पास एज इट इज आ रही है। तो हम फिर क्या देखते हैं कि ये वाली टर्म जो है हमारे पास पूरी इससे कैंसिल में हो रही है, यानी कि ए के प्लस वन की जो वैल्यू है मुझे ए के के बराबर मिल रही है। अब यहाँ पर हम के की वैल्यू को वन टू थ्री रख देते हैं। जैसे मैं के इक्वल टू वन रखूंगा तो के इक्वल टू वन पे मुझे कितना मिलेगा, a two equal to a one, और ए वन की वैल्यू मेरे पास कितनी आई हुई है, ए जीरो। इसी प्रकार ए के इक्वल टू टू रखूंगा तो के इक्वल टू टू रखूंगा तो कितना मिलेगा मुझे ए थ्री, तो ए थ्री बराबर ए टू और ए टू की वैल्यू कितनी ए जीरो। ऐसी ए फोर की वैल्यू मुझे जीरो मिल जाएगी। इन सब वैल्यू को उठा के हम इक्वेशन नंबर टू में रखेंगे। अब इक्वेशन नंबर टू मेरे पास क्या थी भाई, इक्वेशन नंबर टू थी मेरे पास x to the power m a zero, a one की जगह ए जीरो रख दिया, ए टू की जगह ए जीरो रख दिया, ए, ए थ्री की जगह ए जीरो रख दिया, सब में से हमारे पास ए जीरो कॉमन निकल रहा है, तो मैंने सब में से ए जीरो कॉमन निकाल लिया। अब देखो मेरे पास एम की कितनी वैल्यू आई थी, एम की मेरे पास वहां पर दो वैल्यू मिली थी मुझे, एक मिली थी जीरो और एक मिली थी माइनस वन। अब एक बार हम यहाँ पर जीरो रख देंगे तो हमारे पास क्या मिलेगा, a zero one plus x plus x square plus x cube, और एक बार हम यहाँ पर एम की वैल्यू को माइनस वन रख देंगे, तो माइनस वन रखेंगे तो क्या मिलेगा, a zero x to the power minus one, one plus x plus x square plus x cube, और हमारे पास दोनों वैल्यू मिल गए तो लास्ट में हमारा जो कंप्लीट सोल्यूशन जो होगा वो y के इक्वल टू कहलाएगा c one y at m equal to zero, c two y m equal to minus one, दोनों वैल्यू को हमने रख दिया और यही मेरे पास रिक्वायर्ड सोल्यूशन है। तो डियर फ्रेंड्स, इस वीडियो को समझने से पहले आपको पहले Working Rule को समझना पड़ेगा कि इसका Working Rule क्या है। मैंने ऑलरेडी आपको पहले ही बता दिया है कि इस पू-, इस पूरे लेक्चर का Working Rule जो है आपको लेक्चर के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिसको आप पहले देख लीजिएगा पाँच मिनट, जिससे कि आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करने में परेशानी ना हो। तो डियर फ्रेंड्स, मेरा लेक्चर आपको कैसा लगा है मुझे जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत करिएगा, क्योंकि वीडियो को अगर आप लाइक करेंगे तो हमारे को उसमें ज़्यादा समझ में आता है, क्योंकि वीडियो को लाइक करने में आप लोगों का कुछ भी समय नहीं होता, केवल एक सेकंड आपका खर्च होता है। तो thank you for watching my channel doctor Sonendra Gupta, thank you so much.